Hey guys, welcome to the video. Elegantfactory पे आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो please do subscribe Elegantfactory, क्योंकि आपके एक सब्सक्रिप्शन से हम आगे बढ़ सकते हैं और आप भी ये जानते हैं कि बिना सब्सक्रिप्शन से आगे नहीं बढ़ा जाएगा। तो please do subscribe Elegantfactory. तो चलिए स्टार्ट करते हैं, और सब्सक्राइब कर दिया होगा आपने। तो जैसा कि इस वीडियो का टाइटल है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस डिटेल में Policybazaar में कैसा रहता है, क्या रहता है और किस किस कागजों की आपको ज़रूरत है कि ताकि आपको बोध रेशन लेने की ज़रूरत ना पड़े। ठीक है, तो आसान भाषा में स्टार्ट करते हैं भाई। डायरेक्ट पॉइंट पे आऊँगा कि आपको आपका आधार कार्ड, पैन कार्ड अगर है तो, आपके मार्कशीट्स जितनी भी है वो आपको लेके जानी है, प्लस आपका लेटर ऑफ इंटेंट आया तो उसका प्रिंट आउट निकलवा लेना, प्लस आपके बैंक की पासबुक या फिर कैंसल्ड चेक, कोई भी बैंक की पासबुक, कोई भी बैंक की कैंसल चेक, कैंसल्ड चेक हो चेक हो सकता है, और उसकी फोटोकॉपी भी करा लेना भाई। तो मैं सम अप करता हूँ दोबारा से भाई, आपके सारे एजुकेशनल सर्टिफिकेट जितने भी आपके पास हैं, हालांकि वो सबमिट करते हैं आपकी टेंथ की, ट्वेल्थ की और ग्रेजुएशन की मार्कशीट की जो फाइनल सेम की है, लेकिन आप अपनी तरफ से अपने सारे डॉक्यूमेंट्स ले जाना। ठीक है, अब मेरे से ये मत पूछना कि भाई जिसके पास जो चीज़ नहीं है वो क्या करे। अब जिसके पास जो चीज़ नहीं है तो उसका अल्टरनेट आप देख सकते हो भाई, जिसकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुकी है लेकिन उसकी डिग्री नहीं आई है, तो उसका अल्टरनेट आप देख सकते हो प्रोविजनल, प्रोविजनल डिग्री का सर्टिफिकेट बनवा के। ठीक है, समझ गए। अब कोई यूं कहेगा कि भाई मेरे पास तो आधार कार्ड ही नहीं है, मेरे पास तो ये ही नहीं है, तो भाई फिर तो क्या ही फ़ायदा है। ठीक है, अपना डिजिटल लोकल डाउनलोड करो और उसमें करो। ठीक है, लेकिन फिजिकल फॉर्म में आपको ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेके जाने होते हैं भाई, क्योंकि लेटर ऑफ इंटेंट के अंदर इन्होंने सारे डॉक्यूमेंट्स मेंशन कर रखे थे। ठीक है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ भाई, एडिटिंग भी कर दूंगा इसमें, कोशिश करूंगा कि इसमें एडिटिंग भी करूँ। ठीक है, नंबर वन पे Aadhaar card, PAN card, bank की पासबुक का फ्रंट पेज या फिर कैंसल्ड चेक, छः सात पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ अपनी, जितने भी आपके पास एजुकेशनल सर्टिफिकेट है वो, और कोई वर्क एक्सपीरियंस है भी तो वो नहीं है तो फिर तो आप कहाँ से लेके आओगे। ठीक है, और एक और चीज़ रहेगी शायद पैन कार्ड। ठीक है, अ, हाँ ये मैं बोलना भूल गया, आपका रिज्यूम, रिज्यूम भी आप अपनी फ़ोटोकॉपी करा के ले आना भाई, क्या पता देख लें, देख क्या लें मतलब उन क्या पता कहें कि यार मेरे को रिज्यूम दे दो अपना, मतलब रिज्यूम भी फाइल में, मतलब फाइल तैयार करते वक्त रिज्यूम भी अपना लगाते हो। ठीक है, तो वो रिज्यूम भी, ठीक है, या फिर रिज्यूम ऐसा था, हाँ रिज्यूम भी ले आना यार अपना। ठीक है, जो भी डॉक्यूमेंट्स तुम्हारे पास है वो ले ही आना। ठीक है, अगर ये सारी चीज़ें आप लेके आओगे तो इनकी फ़ोटोकॉपी भी करा लेना, तीन तीन कॉपी करा लेना, ताकि आपको दिक्कत ना आए आगे। क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, जब हमारा इंडक्शन प्रोग्राम था तो हमने जैसे रजिस्ट्रेशन कराया, मतलब जैसे ही वेलकम करने के लिए वो बैठे होते हैं, तो फिर वहाँ पे जब डीवी स्टार्ट हुआ था यार बहुत से बच्चे ना सिर्फ ओरिजिनल लेके आए हुए थे। अब बहुत से बच्चे फिर वहाँ पे, हालांकि उनके पास फोटोकॉपी की मशीन थी तो कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन अब सारे बच्चे जब अपने अपने मतलब ओरिजिनल देने लग जाते हैं ना कि भाई मेरे भी ओरिजिनल ले लो, मेरी फोटोकॉपी निकाल दो वहीं पे, तो यार वो वहाँ पे है ना कोई डॉक्यूमेंट मिस प्लेस होने का चांस रहता है या फिर गुम भी हो सकता है, चांस रहता है। वैसे गुम तो खैर हुआ नहीं था, तो फिर मैंने मतलब ऐसा सुना नहीं कि किसी का गुम हो गया, ठीक है, चांस रहता तो अपने पहले से ही अपनी फोटोकॉपी करा के लेके चलना यार, ठीक है, ताकि एक कॉन्फिडेंस आए, ठीक है। और जिसके पास कुछ नहीं, जो डॉक्यूमेंट नहीं रहते भड़क नहीं लेनी भाई, प्रोड्यूस कर करवा लेना। मतलब जैसे मैंने मार्कशीट का दिया, जिसमें मार्कशीट नहीं है, अब मार्कशीट नहीं है तो भाई प्रोविजनल डिग्री लेके आओ अपनी, ठीक है, प्रोविजनल डिग्री जरूरी है, ग्रेजुएट हो तो, ठीक है। तो दिखाते वैसे Policybazaar में एंट्री ट्वेल्थ लेवल बेस पे होती है, तो इतनी दिक्कत आएगी नहीं, लेकिन जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बताए वो आपको लेके आने हैं, ठीक है, समझ गए। और उसके बाद भाई हमने डॉक्टर डीवी हो गया था, डीवी के बाद हमने ब्रेकफास्ट किया, ब्रेकफास्ट के बाद एक ब्रेकफास्ट मतलब डीवी से पहले ही कर लिया था, ठीक है। उसके बाद हुआ था हमारा डीवी। उसके बाद जब मतलब प्रोसेस में टाइम लग गया यार, एक डेढ़ दो घंटे लग गए, इतने एक बज गया था, एक बजे इन्होंने लंच भी कराया था और बहुत बढ़िया लंच कराया था, आज भी याद याद करता हूँ मैं। उसके बाद इनका इंडक्शन प्रोग्राम स्टार्ट हुआ था मेन, उसके अंदर इन्होंने जो कंपनी की पॉलिसीज़ हैं, लीव पॉलिसी वगैरह वो सारी बताई थी यार। इतने बड़े हॉल के अंदर वो सब बताते हैं तो याद नहीं रहती, ठीक है, याद रहती नहीं यार, ठीक है। लेकिन ठीक है, वो अपनी तरफ से पूरा प्रयास करते हैं भाई, ठीक है, पॉलिसीज़ बताने का, समझाने का, ईपीएफओ के बारे में भी बताते हैं थोड़ा बहुत। और लास्ट में वो अपनी सब बच्चों के ग्रुप्स डिसाइड कर देते हैं कि कौन सा किस ट्रेनर के पास जाएगा। ये पूरा प्रोसेस रहता है भाई, ठीक है। लास्ट में जो ग्रुप बना देते हैं कि भाई ये इस ये बंदा ये ग्रुप इस टीम को रिपोर्ट, इस ट्रेनर को रिपोर्ट करेगा उस दिन, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए होंगे, और अगर अभी तक आप बने हुए हो तो उम्मीद है कि सब्सक्राइब हो जाना चाहिए यार, ठीक है। Make sure to like the video, और till then keep supporting, keep loving Elegant Factory, और मिलते हैं यार आगे अलग नेक्स्ट वीडियोस में, ठीक है, बाय।